मासलपुर में पहुंची तो मुझे पता चला कि यहां पे तेली समाज के लोग इस पान की खेती को अरते हैं और यह बर्सों से ही इस खेती को करते आ रहें लेकिन आज जब मैंने देखा तो मात्र 10-20 घर ऐसे है कि जो इस खेती को करते हैं मैंने उनसे बात की तो उन्होंने अब द।क पताया इस खेती को कन्य में भभी बहुत तो लागत लगती है। लेकिन उस लागत लगती अंसार हमारा विक्रहनी होता है। क्या कारण है कि पारन की खेती कम होती ज़ा ह। ? के परिवार करते थे आज कितने परिवार इसके थे अब तो दसोफ़ परसेंट ना थे तो खराब हो जागा ठैकने पड़ेगा कोई काम कहीं नहीं। और सरकार के और से कोई सुब्दा और सरकार के अगारते हमारे लिए कोई सुब्दा नहीं। मैंने पूछा ये कितने समय से चल रहा है तो उन्होंने बताये कि हम करीब 10 साल से इस चीज को लेकर पराश हैं। लिए धी अचार कि हमारे इंहरे हमारी रोड़वेच की विवस्था हो सही है हिए नहीं तो हम इस खेती को वरकार रख शकते हैं। नहीं तो जो हम लोग कर रहे हैं वह भी चले जाए। क्योंकि हमारा इसमें घर कर कुझारलय भी नहीं चलता है। इतनी मेहनत करने के बाद में वो एक खेती पेदा करते हैं, इससे मासलपूर के परिवार पे क्या फरक पड़ रहे हैं? यह इसा पर फरक तो कि अब खेती नहीं मेले गी तो गहां छोड़ करके आद मीचाएंगे, जहीना कहीं अपने पेट का पालन करेंगे, यहां तो भूगन मरने का काम है, और कोई खेती पेशी हैं हमारे हैं, तो इसमें प्ड़ा गयों कर लें और कोच वीश की प्ड़ा कर ले जिससे मासलपुर के पान की खेती करने वाले लोग अपना पलायनी करें और अपनी पान की खेती को बनाए रखें सुनीता कसेरा इंडिया अनहड के लिए